बाड बहुत समय के बाद दुनिया में बहुत लोग रहत रहले। उँ बहुत दुष्ट अवरी बिगड गईल रहले। उँ एतना बुराई रहे की परमेश्वर एगो बढ़ियार बाड से ए दुनिया के नास करे के सोचले। बाकि परमेश्वर नुह से खुस रहले। उँ दुष्ट आदमियन के बीच में रहे वाला एगो धर्मी आदमी रहले। पर्मेश्वर नुह के बताईले की हम एगो बढ़ियार बाड के लावे वाला बानी, यही से पर्मेश्वर नुह से एगो बढ़ियार नाय बनावे के कहले। पर्मेश्वर नुह के लगभग 140 मीटर लंबा 23 मीटर चवडा औरी 13 मीटर उचा नाय बनावे के कहले। नुह के ओके लकड़ी से बनावे के रहे औरी ओमें तीन तल्ला बहुत कमरा एगो छत औरी एगो खिलकी बनावे के रहे। उनाय नुह औरी ओकरी परिवार औरी धर्ती के हर रेकान का चानवर के ओबाड से बचाई। नुह परमेश्वर के बाद के मनले उँ औरी उनकर बेटा लोग पोईसने नाय बनाईले। जैसन की परमेश्वर बताईले रहले। काहे से की उनाय बहुत बढ़ियार रहे। एही से उनके बनावे में कोई बरीस लोग गयील। नुह लोगन के आवेवाली बाड के बारे में चेतावनी दिहले। औरी उन लोगन के परमेश्वर की ओरी फीरे कहले। बाकी उन लोग उन पर विश्वास ना कईले। परमेश्वर नुह औरी उनकरी परिवार के खातीर औरी जानवर के खातीर बहुत भोजन एकर्था करे के कहले। जब सब कुछ तयार रहे तब परमेश्वर नुह से कहले की इस समय तोहार तोहरी महरारू के तोहरी तीन गो बेटा के औरी उनके महरारून के कूल मिला के आठ जन नाय में जाय वाला रह ले। परमेश्वर हर जानवर औरी पच्छी के नर औरी मादा के नुह के पास भेजले ताकि उनाय में जा सके औरी बाड की समयले बचल रहे। परमेश्वर यसहीं हर रेकान का जानवर के सात नर औरी सात गो मादा के भेजले ताकि बलिदान चड़ावे की काम में आजा। जब उ सब लोग नाय में पहुच गईले ता खुद परमेश्वर नाय का दरवाजा बंद का दिहले। ता बारिस होके सुरू भाईल औरी बारिस होत ही रहे, होत ही रह गईल बीना रुकलहीं चालिस दिन औरी चालिस रात तकले बर्षते रह गईले। सारा दुनिया हर एक चीज इहा तकले की उचा से भी उचा परवत डूब गईल। औरी उ लोगन औरी जानवरन छोड जेवन की नाय में रह ले, सुखल जमीन पर रहे वाला हर एक चीज मर गईले। उ नाय पानी में तरत ही रहे औरी नाय के भीतर के हर एक चीज के डूबे से बचा के रखलस। बारिश के रुकला के बाद पांच महीना तकले उनाय पानी में तरत ही रह गईल। औरी वो समय के बीच पानी कम होखे लागल। तब एक दिन उनाय एगो परवत पज्ञा के रुक गईल। बाकी दुनिया अबही भी पानी से धाकाईल रहे। तीन महीना के बाद परवत का चोटी लौके लागल। फिर औरी चालिस दिन के बाद नू एगो कववा के इदेखे खातिर भेजले की का पानी सुखा गईल ह। उ कववा सुखल जमीन की होज में इधर उधर उड़त रहे। बाकी उ के अईसन क्योंनो जग ना मिलल। फिर बाद में नू एगो कववतर के बाहर भेजले। बाकी उ के भी क्योंनो सुखल जमीन ना मिलल। यही से उ नू के पास वापस आ गईल। एक हपता के बाद नू उ कववतर के फिर से भेजले। और उ अपनी चोच में जैतुम का एगो सखा लेके वापस आ इल। पाने घटत रहे और उ पवधा फिर से जामे लागल। नू एक हपता और इंतिजार कईले। और तीसरा बार उ कववतर के बाहर भेजले। यह बार उ के रोके के जगह मिल गईल। और उ वापस ना आईल। पानी सुखत रहे। दू महीना के बाद परमेश्वर नू से कहले अब तू और तोहार परिवार और सारा जानवरन के नाय से निकाल ले आवा। बहुत धेर बेटन संतानन और पोता पर पोता जनमाव और पिर्थिविक के भरदा। एही तरसे नू और और उनकर परिवार नाय से बाहर निकल आईले। नू के नाय से बाहर आईला के बाद उ एगो बेदी बनाईले। और बली करे खातिर चढ़ाई वाला हर रेकान के जानवरन के खुश बली चढ़ाईले। परमेश्वर ओ बलिदान से खुस भईले औरी नुह औरी उनकरी परिवार के अस्रिबात दिहले। परमेश्वर कहले हम वाधा करतबानी की आदमी के द्वारा कोईल गोईल बूरा काम के कारण हम फिर जमीन के स्राप ना देई या बाड द्वारा दुनिया के नास ना करब। हला की आदमी अपनी बच्पने से ही पापी हो। फिर परमेश्वर अपनी वाधा के चिन के रूप में मेग धनुस के बनाई ले। जब कबो भी आकास में मेग धनुस दिखाई देला तो परमेश्वर याद करे न की हम का वाधा केले बानी औरी वो सही उनकर लोग भी याद करी हैं। उत्पत्ति अध्या 6-8 से एगो बाइबिल का खीसा।